हलो प्रेंट्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल ग्रेस उनाली दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके साथ शेर करूँगी मौनसून के सीजन में फेर पॉल की प्रोग्रम को रोकने के लिए बहुती अमेजिंग से रेमेडी और इस रेमेडी के इस्तमाल से फेर फॉल्ट रुके गाही साथ कि आपके बालों की ग्रोध भी बहुती तेजी से होगी मौनसून के मौसूम में बालों से समबंदित बहुत से समच्छयां देखने को मिलती हैं ऐसे में बालों में पसीना रहने से बाल शिपचिपे होने के साथ बाल बेजान और कमजोर होकर जढ़ने लगते हैं मगर इन परशानी से बचने के लिए आप घर पर ही पड़ी नैचरल चीजों से एक हेर मास्क बना कर अपने बालों में अपलाई कर सकते हैं और इसके इस्तमाद से बालों को जढ़ना तेजी से कम होगा और नए बालों को उगने में बहुत मदद मिलेगी पर तो आगे बढ़ने से पहले यदि आपने क्रेश सुना लिए यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सबसे पहले एक काच का बाउल लीजिए इसमें आप बालों की लेंद के हिसाब से दो से तीन चमच नारिल का तेल डालिए तीन से चार चमच तिल का तेल डालिए अब हम इसमें डालेंगे एक चमच अलवरे जल यदि आख पास घर का फ्रेश अलवरे जल है तो वो भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं और एक विटामिन E कैपसुल का ओल इसमें निकाल करके डाल दीजिए इन सब चीजों को अच्छे तरह से मिक्स कर लीजिए इस तयार देल को बालों की जड़ों में हलकी हाथों से मसाज करते हुए लगा लीजिए इसे शैंपू करने से एक गंटा पहले अपने बालों में लगा लीजिए और आप जाहें तो रात को भी इसे अपने बालों में लगा करके सो सकते हैं और सुबह उठकर अपने बालों की जड़ों को पोशन मिलता है ऐसे में बालों को नमी मिलने के साथ साथ ये बालों को लंबा घना और काला करने में भी हल्प करते हैं एलोवेरा को लगाने से बालों से जुड़ी समस्या से रहात मिलती है बालों का ज़ड़ना तीजी से बंद होने के साथ साथ नए बालों को भी उगने में मदद मिलती है तिल का तेल बालों की जड़ों में पोशन देता है इससे डेंडरफ की समस्या दूर होती है यह हैर फॉल की समस्या को दूर करता है इसके रेगुलर इस्तमाल से बाल लंबे घने और मुलायम बनते है विटामिन E ओयल म में blood circulation का flow तेज होता है जिससे hair growth को help मिलती है इसके इस्तमाल से सफेद बालों की समस्या कम होती है यह dender की समस्या को दूर करता है साथ ही साथ बालों में natural conditioning का भी काम करता है तो फ्रेंड्स मुझे उमीद है यह information आपको पसंद आई होगी और पसंद आने पर इस वीड़िय को लाइक साथ ही ग्रैसोनाली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजीगा और आप मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा कि ये इंफोर्मेशन आपको कैसी लगी और वीडियो को आप अपने फ्रेंट्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं धन्यवाद